प्लेबैक सिंगर के कोई माने नहीं थे उससे चूंकि प्रोडुसर्स यह समझते थे के इनको बुलाया पैसे दे दिये और वो गए गाके बस बात खतम हो गई चूंकि आपने देखा होगा शायद महल का जो मेरा रेकॉर्ड है उस पे कामीनी नाम है मतलब जो परदे पे मदुभाला का नाम था वो नाम है बाद में मुझे थोड़ा सा यह महसूस हुआ और सबसे पहले बरसात में हम लोगों के नाम परदे पे भी आए और रेकॉर्ड पे भी आए और उसके लिए मुझे थोड़ा सा लड़ना पड़ा कि यह हमारा नाम क्यों नहीं है और जब महल का मेरा गाना चला तो मुझे अभी तक याद है कि रेडियो पे हजारों लेटर्स आये थे फरमाईश कि यह गाना बजाया जाया और फिर उसको पूछा गया था कि यह गाना कि इसने गाया है उसका नाम हमें बताया जाया तो हमें फिर लोगों ने फोन किया रेडियो वालने ने फोन करके कहा कि ऐसे ऐसे हमारी पास आया है फिर उन्होंने कहा कि यह लतामंगिशकर कर गाना है और वो रेडियो पे अनॉंस किया गया था कि यह लतामंगिशकर में गाय में म्यूजिक तो दिन राथ चलता था, जूंकि वो गाते थे इस वज़े से, तो एक दिन क्या हुआ कि मेरे पिता जी किसी को सिखा रहते गाना, और वो उटके चले गए बाहर, और वो लड़का गा रहा था, तो मैं खेल रही थी बाहर, मुझे ऐसा लगा कि ये कुछ ठीक गा रहा है, इसलिए मैं अंदर गई और मैंने का ये ऐसा नहीं, ऐसा है, गा कि मैंने बताया, तो पीछे से मेरे पिता जी आ गए, और उन्होंने सुना, सुनके उन्होंने मेरे मदर को बला कि कहा, कि देखो, हमारे घर में तो एक अच्छा गवया है, हमने कभी ध्यानी नह दिया, तो मुझे दूसरे दिन उन्होंने उठाया और सुबह छे बजे कहा कि तानपुरा लो और गाने के लिए बैठो, और वो दिन था जो मैंने उनसे गाना सीखना शुरू किया, और जब मैं सीखती थी, तो मेरे खाल मैं शायद पांच साल की थी, उस्ताद तुकलों के दो हुए हैं, एक अमानली खांसाब और दूसरे एन फाइनल अमानत खांच वैसी मुलाकातों में उन्होंने कहीं मरतवा तबाई का खिर किया, कि सज्ज्जाँ साब एक लड़की मेरी शागिर्द है, इस गदर अल्लापकिस को देहन है, और इस गदर इंतलिजिएंट है, कि जो जो मुश्किलात मैं उसको गले में रहसल देता हूं, उसकी रहसल देता हूं, उसकी रहसल देता हूं, वो गले से फॉरन अदा करती है, तो मैं दूसरी मुश्किलात रात को सोचता हूं और फिर उनको सिखाता हूं, उसको भी वो फॉरन कह देती है, तो मैं इतना पर कि को यह इस अंदास इस बात को अदा करो तो यू करते थी सब जेगे हम लोग पैसे मतलब उसी वक्त नहीं लेते थे तो पड़े रहते थे प्रोडिसर के पास कई जगाओं पर मेरे पैसे डूब भी गए तो बाद में जाके हमने यह शुरू किया कि वही पैसे वक्त पे लेन ही ऑख थी पर काम इतना जयाधे था कि सुअधो से दो गाने कि दुपहर को कि रहते ही श्याम को दो कि रात को जो निकले क्लेसिकल मुजीग का ज्यादा यह था ठीमे और मेरे पित जीर बड़े थे हमारे कपडे या पाउडर नहीं लगाना या मतलब मेक अप नहीं करना इधर नहीं जाना उधर नहीं जाना ये बहुत उन में था और वो वक्त भी ऐसा ही था आज से साट सतर साल पहले जो भी लोग रहते थे वैसे और हमारी घर में मतलब मेरी मा भी वो नौगज साड़ी पहनती थी और घर में मतलब बड़ा ही पुराना ये धंग था सब तो उनको ये फिल्म कहने ही अच्छा लगता था हम लोगों को फिल्म में देखना मना था हम चार में मैं, मीना, आशा, उशा और भाई रिदेनाथ में चाहते ते थे, मैं सब के साथ खेलती थी और मेरे खेल बहुत खराब थी सची, मैं टायर में, टायर होता है न उसके बीच में मैं बैठकी थी और लड़कियां उसको और पूरे सड़क पे बहुत बदमाशी करती थी मैं दरस पे चड़ना और अमरूत तोड़ना आम और बहुत मैं मशूर थी वहां पे सारा दिन मैं हाथ में लाटी लेके गूमती थी सब को मार पीच्ट बहुत मस्ती करते थी हम लोग तो पिता जी क्या करते थी कि जब उनको मालूम होता था कि ये बहुत ज़्यादा हो रहा है तो बुलाते थे हम सब को सब को खड़ा करके थे और सिर्फ देखके थे हमारी करफ तो हम लोग सब रोने लग ते थे तो मुझे पूछते थे समझ गई मैंने क्यूं बुलाया था हम लोग के थे ये ये अश्च जाओ अप बस इतना हमारे लिए था मार तो पड़ी है मां से, बहुत मार की थी, पकड़ के, और उसके हाथ में काफी सोनी के सब यह होती है, कंगन और यह सब हमारे मराठी लोग पहनते हैं, पाचली और गोट और ऐसे बहुत भारी भारी होता, तो वो जब यू आके पीट पे पड़ता था, तो मैं तो यू वो ले नहीं रहा है, तो मैं जानती थी उस दुकानदार को, उसका नाम चिलिया था, तो मैंने का ला, मैं लाती हूँ, और मैं भागी, मैं भाग के गई, और उसको का चिला, सोब दो, उसने का अच्छा, उसने दिया आउतो, मैं तो मेरे पीता जी का बहुत नाम था, और वहाँ बहुत लोग जानते हैं, कहन्-वै इन कहा देख ये पैसे डाल रही हूं, इसकी पेटी में में मえば पैसे डाय है, तो वह जूते थे, तो टालके और मैं सबने लेके घर नहीं, मैं दो जब आदे नहीं टो मेरे पिता जी ने सुना, लिए अल्हे ऐसे लेकिया तुम मैं चुप होगे, तो मेरे माश ने बता कैसे लेकिया, मैंने का वो मैं डाल के आई वहाँ पैसे, कहने जूटे थे, यह दो आने ले जा और उसकी माफी मांग, और यह पैसे उसको देखिया, तो फिर तो खतम हो गया किसवा, मैंने तो बैठ के रोना शुरू किया, मैंने का मैं तो नहीं जाओंगी, अब इतना बड़ा यह करके मैं तो नहीं जाने वाली है, मैं पिताजी नहीं का, नहीं तुम को जाना पड़ेगा, मृत्यों के बाद, मेरे खाल से, एक मेहने के अंदर फिर मैंने नौकी की, और सबसे पहले मैंने नवयूग में, तिर तो फिल्म के सिवा कोई और चारा नहीं था, वहां मैंने तीन मेह मैंने का मेरा कॉंट्रेक्ट था, फिल्म में काम किया, छोटा सरूल था, मुझे अच्छा नहीं लगा, मेकप, और फिर वहां जाना, फिर लाइज, लोगों का ये कहना, वो कहना, फिर ये डायलोग, वो डायलोग, और जिस दिन मैंने प्लेबैक शुरू किया, उस दिन मैं मैंने भगवान के सामने हाथ जोड के काना, अब मैं फिल्म में काम कभी नहीं करूँ, अब मैंने काफी गाने गाये, अमीरबाई करनाट के साथ, वो गाना मेरा बहुत चला था, गोरे-गोरे उबांके छोड़े, पर हम लोगों का एक उस वक्त आपस में बड़ी अच्छी के रखते थी कि यहां एक तान कहनी है, पर उनको नहीं बताती थी मैं, और पहले गाती भी नहीं थी, जैसे टेक शुरू होता था, मैं खट से गा जाती थी, और फिर रफी साब को ज़रा अजीब लगता था था, वो कहते थे अच्छा, आपने ये कहा, बहुत साल कुरान मे बात है, अंदाज रिलीज हुई थी, और अंदाज का मेरा उनका डूएट था, वो बहुत पॉपलर हुआ था, यूं तो आपस में बिगड़ते हैं, खपा होते हैं, पिक्चर पे राज कपूर और नर्गिस दोनों नी गाया था, हम लोग स्टेज पे गा रहे थे, और बड सफ कर लिए, ऐसी कुछ तराथ था, और आगे लाइन आती थी, लोग ऐसी ही आदाओं पे फिदा होते हैं, तो रफी साब इतना गाने के मूड में थे, बड़ा उन्होंने तानवान लेके शेर कहा, और जैसे लास्ट लाइन आई, उन्होंने कहा, कि लोग ऐसी ही फिदाओ पे अदा होते हैं, और जो पब्लीक में हसी, और रफी साब ने भी हसना शुरू किया, मैंने भी हसना शुरू किया, गाना तो आगे हुआ ही नहीं, हम दोनों हसते रहे, और वैसे ही परदा फिर गिरा है, आपस में हम लोग मजाग तो होता ही था, जूके मैं उनको बहुत करते हैं, वैसे बहुत शांत आदमी थे, और क्या कहूं है, जैसे भगवान का आदमी था, उनमें कोई ऐसे आयब भी नहीं थे, ना पान खाते थे, ना सुपारी, ना शराब, ना कोई ऐसी गलत आदत नहीं थी उनको, बस थोड़ा खाने का शौक था, और गाना, तो मैंने उनके साथ बहुत सारे डुएट का हैं, और कोई-कोई उनके मेरे डुएट इतने अच्छे हैं, जो आज भी सुनने के बाद अच्छा लगता है, और ना वैसी आवाज आई, ना मुझे लगता आवर सौ साल में आईगी.